फाइनली 30 से ज़्यादा electric scooter का review कर लिया है हमने इस चैनल पर। एक और वीडियो लेके आया हूँ मैं आपके लिए जो कि non RTO scooter है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Kamlesh Bhadana और आपका स्वागत है मोटो मैकेनिक के एक और वीडियो में। आज हमारे सामने है ACE Plus जो आता है warivo की तरफ से। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी चाबी से। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ ऐसी डिज़ाइन की आपको चाबियाँ दी गई हैं। दो चाबियाँ मिलेंगी और दो ही आपको इसके अंदर रिमोट दिए गए हैं, जिसके अंदर आपको लॉक अनलॉक करने के लिए और पावर के लिए ऑप्शन मिलेगा। तो भाई हो क्या रहा है कि जितनी डिज़ाइन के अंदर स्कूटर आ रहे हैं उतनी डिज़ाइन के अंदर आपको रिमोट भी देखने को मिल जाएंगे। इसकी डिज़ाइन आपको कैसी लगी वो ज़रूर बताना मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर। तो कीज़ को लगाते हैं इनकी जगह पे और हर वीडियो में आपको पता ही है कि हम फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करते हैं। इसकी चारों तरफ से वॉक राउंड करने वाला हूँ, बट सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फ्रंट प्रोफाइल से और देखते हैं वहाँ हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा। आजकल मैक्सिमम electric scooter में आपको एलईडी हेडलैम्प भी देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर भी आपको एलईडी हेडलैम्प मिलेंगे, बट आपको एक यूनिक चीज़ मिलेगी, वो है इसके डीआरएल्स। यहाँ पर आप देखेंगे कि डीआरएल्स का कलर चेंज होता है, इसके अंदर ये feature दिया गया है कलर चेंज करने का। तो नाइट के टाइम पे ये बहुत अच्छा लगता है, एकदम आई कैची feature है ये। डिज़ाइन वाइज देखें तो आपने पेट्रोल स्कूटर देखा होगा वेस्पा, तो सेम टू सेम वैसी की वैसी बॉडी देखने को मिल जाएगी इसके अंदर। हैंडल बार के जस्ट नीचे warivo की ब्रांडिंग दी गई है। फ्रंट साइड में आपको कुछ जगह पर क्रोम का ट्रीटमेंट दिया गया है। अगर बात करें टर्न इंडिकेटर की तो स्टॉक बल्ब के साथ में आते हैं, बट इसके पास में जो छोटे छोटे डीआरएल्स हैं वो काफ़ी अच्छी लगती हैं। कलर ऑप्शन की बात कर ले तो यहाँ पर आपको जो ब्लैक कलर दिख रहा है, इसके अलावा येलो, रेड और वाइट कलर में ये अवेलेबल है। तो भाई यहाँ पर आपको ड्राइविंग लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन की दोनों की जरूरत पड़ेगी, because ये एक हाई स्पीड electric scooter है। अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो आप चैनल पर विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर हमने कई स्कूटर का वीडियो बनाया है जो non RTO है, विदाउट ड्राइविंग लाइसेंस के चला सकते हैं आप। फ्रंट सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक शॉकर मिल जाएंगे। बात करें टायर की तो यहाँ पर आपको जेके के टायर दिए गए हैं, ट्यूबलेस हैं ये और थ्री डैश टेन साइज के आते हैं। व्हील रिम आपको मिलने वाली है एल्युमिनियम एलॉय की और इसके ऊपर सिल्वर कलर किया हुआ है। यहाँ पर भी क्रोम की स्ट्रिप्स दी गई हैं जिससे ओवरऑल जो है प्रीमियम लुक निकल कर आती है। उसी हिसाब से यहाँ पर भी ब्लैक की जगह सिल्वर ब्रेक लीवर दिए गए हैं। फुटबोर्ड की बात कर लें तो यहाँ पर अच्छा स्पेस मिल जाएगा, फ्लैट दिया गया है। यहाँ पर कोई सामान रखना चाहें या फिर पैर रखना चाहें कंफर्टेबली आप रख सकते हैं। 170 किलोग्राम की लोडिंग कैपेसिटी है, तो आप सिलेंडर वगैरह जो होते हैं वो भी रखना चाहें तो वो इजीली रख सकते हैं।
सीट की बात करें तो कुशन्स आपको काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे। सीट कवर भी आप देख ही रहे होंगे, यहाँ पर भी आपको प्रीमियम फील देने की कोशिश की गई है। बिल्ड क्वालिटी की बात कर ले तो हाँ, पेट्रोल स्कूटर जैसी तो नहीं है, but as compare to electric scooter इसके अंदर आपको अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिल जाएगी। रियर साइड सस्पेंशन में ड्यूल कोइल शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं, एडजस्टेबल रहेंगे ये, अपने हिसाब से आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं। कुछ स्कूटर में आपने देखा होगा कि जो इसकी स्विंग आर्म होती है, जिसको चिमटा भी बोलते हैं लोकल लैंग्वेज में, तो उसके जो कवर होते हैं उसको काफ़ी बड़ा बना दिया जाता है, बट यहाँ पर आप देखेंगे एकदम अच्छा सा कवर दिया गया है। सीट के पास में मिल जाएगा आपको मेटल का ग्रिप हैंडल और यहाँ पर एक बैक रेस्ट दिया गया है, इसके अंदर कुशन्स भी लगे हुए हैं। मैंने कुछ स्कूटर में देखा हुआ है कि बैक रेस्ट तो देते हैं बट वहाँ पर हार्ड प्लास्टिक होती है, कुशन्स नहीं होते, बट यहाँ पर ये चीज़ ऐड की गई है, मुझे बहुत अच्छा लगा ये चीज़। टेल लैंप मिलने वाली है एलईडी के अंदर और आप देखेंगे नंबर प्लेट लाइट है। नंबर प्लेट लाइट के पास में क्रोम का ट्रीटमेंट मिलेगा और नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस दिया गया है। अगर बात करें टर्न इंडिकेटर की तो ये आते हैं स्टॉक बल्ब के साथ में और भाई इनकी पोजीशनिंग देख सकते हैं, बिल्कुल फिट है इसकी बॉडी के अंदर। अगर ये बंद हो तो लगता ही नहीं है कि यहाँ पे टर्न इंडिकेटर होंगे। ये इसकी फिट एंड फिनिश आप देख सकते हैं। पावरफुल मोटर मिलने वाली है जो कि आपको स्पीड अच्छी खासी दे देगी। तीन साइड कवर कर चुके हैं, फाइनली लेफ्ट साइड की तरफ चलते हैं और देखते हैं लेफ्ट साइड से कैसा क्या दिखाई देता है। तो दोस्तों आपके सामने है इसकी कंप्लीट लेफ्ट साइड प्रोफाइल। इसकी रेंज की बात करें तो ये आपको 60 से 70 किलोमीटर की रेंज दे देगा एक बार चार्ज होने के बाद में। साथ ही साथ आपको साइड स्टैंड और मेन स्टैंड दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे इस स्कूटर के अंदर। इस स्कूटर को आप लिथियम आयन बैटरी के साथ में भी खरीद सकते हैं और लेड एसिड बैटरी के साथ में भी खरीद सकते हैं, दोनों के अंदर ये अवेलेबल है। इसके अंदर आपको मिल जाएगा एक सौ पैंसठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस। ब्रेकिंग की बात करें तो फ्रंट साइड में डिस्क ब्रेक दिए गए हैं, वहीं आपको रियर साइड में ड्रम ब्रेक मिल जाएंगे। तो भाई साहब इसी तरीके से और भी वीडियो आने वाली हैं इस चैनल पर electric scooter के रिगार्डिंग, तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हैंडल के पास में यहाँ पर छोटा मोटा स्पेस दिया गया है, यहाँ पर पर्स रख लीजिए या मोबाइल रख लीजिए, इसको आप लॉक कर सकते हैं, तो कोई कीमती छोटा मोटा सामान भी रखना चाहें तो वो रख सकते हैं। और आप कुछ इस तरीके से इसको दोबारा से लॉक कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ रखने की जगह आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी। अब स्विच को ऑन करते हैं और सीधा लेकर चलता हूं आपको इंस्ट्रूमेंट पैनल की तरफ। तो यहाँ पर आपको कलर डिस्प्ले मिल जाएगी, इसके अंदर आप गाड़ी की स्पीड देख सकते हैं, ओडोमीटर रीडिंग चेकआउट कर सकते हैं, वहीं पर आपको बैटरी का स्टेटस भी देखने को मिल जाएगा। इंस्ट्रूमेंट के पास में आपको कुछ कर्व डिज़ाइन वगैरह दी गई हैं। टेक्निकली देखें तो यहाँ पर बरसात के टाइम पे थोड़ा बहुत प्रोटेक्शन हो जाएगा पानी से। अब बात कर लेते हैं स्विचेस की, तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड के अंदर हाई बीम लो बीम के लिए, टर्न इंडिकेटर के लिए, हॉर्न के लिए, वहीं पर हैजार्ड लाइट के लिए और रिवर्स के लिए स्विच मिल जाएगा। तो यहाँ पर इतने सारे स्विचेस दिए गए हैं लेफ्ट साइड में। वहीं पर बात कर ले राइट साइड की, तो हेडलाइट ऑन ऑफ के लिए, स्पीड का मोड सेट करने के लिए, स्टार्ट के लिए और रिपेयर बटन के लिए ये बटन्स मिल जाएंगे आपको राइट साइड में।
तो अब बात कर लेते हैं अंडर सीट स्टोरेज की। तो यहाँ पर जो मेन की है उसको यहाँ से निकालते हैं और एक अलग से लॉक दिया गया है सीट के पास में, तो यहाँ से आप सीट को अनलॉक कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से घुमाना होगा इसकी चाबी को। तो स्टोरेज तो पूरी तरीके से फुल हो रखा है। यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखे हुए हैं, इनको हम एक तरफ निकाल देते हैं और देखते हैं इसमें क्या कुछ दिया हुआ है। तो यहाँ पर एक चार्जर मिल जाएगा आपको, मेटल बॉडी के अंदर दिया गया है ये। बात करें इसकी पावर की तो ये 5 एम्पियर के साथ में आता है। इसके अंदर आपको छोटी सी डिस्प्ले भी मिल जाएगी जिसके अंदर बैटरी कितनी भरी है कितनी खाली है उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके आप साइड में देखेंगे तो एक फ़ैन लगा हुआ है इसको ठंडा रखने के लिए। साइज़ देखें तो एक कॉम्पैक्ट साइज़ मान सकते हैं इसको, बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है बहुत छोटा भी नहीं है। तो स्टोरेज आप देख सकते हैं जितनी मैंने एक्सपेक्ट करी थी, क्योंकि इसकी सीट बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है तो मैंने सोचा था कि कम ही स्पेस मिलेगा, बट एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा ही मुझे स्पेस मिला है यहाँ पर। बैटरी यहाँ पर रिमूवेबल नहीं मिलेगी आपको, आप देख सकते हैं कोई जगह नहीं है बैटरी निकालने के लिए। चार्जिंग टाइम की बात करें तो लिथियम आयन बैटरी के साथ में ये साढ़े तीन से चार घंटे लेगा। वहीं पर अगर बात कर ले लेड एसिड के साथ में तो यहाँ पर चार से पाँच घंटे देने होंगे आपको फुल चार्ज करने के लिए। अब बात कर लेते हैं इसकी एक्स शोरूम प्राइस के लिए, तो लिथियम आयन बैटरी के साथ में इकहत्तर हज़ार सात सौ चालीस रुपये देने होंगे। वहीं पर लेड एसिड बैटरी की एक्स शोरूम प्राइस रहेगी पचपन हज़ार तीन सौ साठ रुपये। तो सब कुछ डिस्कशन हो चुका है, एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो छूट रही है, वो है वारंटी। तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप लिथियम आयन बैटरी के साथ में जाते हैं तो एक साल की चार्जर पर और वहीं पर तीन साल की वारंटी रहेगी इसकी बैटरी, मोटर और कंट्रोलर पर। वहीं पर अगर आप जाते हैं लेड एसिड बैटरी के साथ में तो यहाँ पर जो चारों आइटम है, बैटरी, मोटर, चार्जर, कंट्रोलर, इन सभी पर आपको एक साल की वारंटी मिलने वाली है। तो दोस्तों ये थी वीडियो warivo ace plus के ऊपर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इससे मोटिवेशन मिलती रहेगी हमें। इसी तरह की वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care and thanks for watching.